हेलो फ्रेंड्स, आज के क्लास में हम discrete का एक टॉपिक है recurrence relation, उस पर डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे कि recurrence relation होता क्या है। तो recurrence relation होता है कि अगर कोई हमारा प्रीवियस दो या दो से अधिक टर्म हमें दिया हुआ है, उसके बेसिस पे आगे का टर्म अगर हमें डिफाइन करना है तो उसी को हम recurrence relation कहते हैं। ठीक है, अब हम क्या करते हैं, recurrence relation के अंदर क्या होता है, दो टाइप का होता है, एक होता है होमोजीनियस और एक होता है नॉन होमोजीनियस। सबसे पहले हम इसका स्टैंडर्ड फॉर्म देख लेते हैं कि ये सबसे पहले देखेंगे कि होमोजीनियस इक्वेशन कैसे पहचानेंगे कि होमोजीनियस और कैसे पहचानेंगे कि नॉन होमोजीनियस है। तो इसके हम कुछ एग्जांपल्स देख लेते हैं। जैसे हमारा कोई एक इक्वेशन दिया हुआ है a n is equal to five a n minus two plus three a n minus one. इसमें हम एक चीज़ देख रहे हैं, सभी एक कैटेगरी का है। कैसे, यहाँ पर ए का पावर एन है तो ये बेस में है एन, तो यहाँ भी देख रहे हैं कि एन माइनस टू भी जो है ये भी ए के बेस में है और एन माइनस वन भी है ये भी ए के बेस में है। इसका मतलब हुआ सभी एक ही कैटेगरी का है। तो जब इस टाइप का कोई इक्वेशन दिया हुआ रहता है तो उसको हम होमोजीनियस इक्वेशंस कहते हैं। और नॉन होमोजेनियस जो इस टाइप सारे, सारे एक कैटेगरी में ना हो तो उसको हम नॉन होमोजेनियस कहते हैं। तो उसके लिए हम एक एग्जांपल लिख रहे हैं, a n is equal to five a n minus one plus two का पावर एन। यहाँ पे हम देख रहे हैं कि ए के बेस में एन है और यहाँ भी एन माइनस वन भी ए के बेस में है, जबकि यहाँ जो है एन ये पावर में है। तो इसका मतलब हुआ ये होमोजेनियस नहीं हुआ, ये हमारा हो गया नॉन होमोजेनियस। अब इसका होमोजीनियस इक्वेशन को कैसे हम सॉल्व करेंगे, अगर कोई क्वेश्चन हमारा होमोजीनियस में दिया हुआ है तो उसको हम कैसे सॉल्व करेंगे, तो उसका हम मेथड सीख लेते हैं कि कैसे इसे सॉल्व किया जाता है। तो जब भी हमें होमोजीनियस इक्वेशन हमें सॉल्व करना हो, सबसे पहले तो होमोजीनियस का स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होता है तो वो हम लिख लेते हैं। Linear homogeneous recurrence relation.
इसका जो स्टैंडर्ड फॉर्म होता है वो हमारा कुछ इस टाइप से होता है। A n is equal to K one A n minus one plus K two A n minus two plus K three A n minus three plus dot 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 plus K R A N minus R. और यहाँ पे ये कंडीशन होगा कि एन जो होगा वो greater than equal to R के होगा। ये हमारा लीनियर होमोजीनियस recurrence relation का स्टैंडर्ड फॉर्म होता है। तो जब कोई भी क्वेश्चन हमारा इस फॉर्म में दिया हुआ रहेगा तो उसको सॉल्व करने का ये तरीका होता है। सबसे पहले उसका हम एक्सुलरी इक्वेशंस ले लेते हैं और एक्सुलरी इक्वेशन सॉल्व करने के बाद हमारा क्या होता है कि हमें एक्सुलरी रूट्स आ जाता है, जिसे हम कैरेक्टरिस्टिक रूट भी कहते हैं। जब हमारा रूट आ जाता है फिर हम उसका कंप्लीमेंट्री फंक्शन निकालते हैं। जब हमारा होमोजेनियस इक्वेशन होता है तो उस केस में हमें सिर्फ कंप्लीमेंट्री फंक्शन निकालने की ज़रूरत होती है और वही उसका Complete Solution होता है। जबकि नॉन होमोजेनियस के केस में जब भी हमें उसे Complete Solution चाहिए तो उसके लिए कंप्लीमेंट्री फंक्शन तो निकालेंगे ही निकालेंगे, साथ के साथ हमें पर्टिकुलर इंटीग्रल भी निकालना पड़ेगा, तब जाके हम Complete Solution कहेंगे C F plus P I, मतलब complementary function plus particular integral, तब जाके वो हमारा Complete Solution होगा। तो आज जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो होमोजेनियस इक्वेशन के टाइप का डिस्कस कर रहे हैं। तो होमोजेनियस इक्वेशन अगर दिया हुआ रहेगा कोई क्वेश्चन तो उसको हम कैसे सॉल्व करेंगे उसके बारे में हम देखेंगे। तो हम एक एग्जांपल ले लेते हैं, फिर इसे सॉल्व करके देखेंगे कैसे इसे सॉल्व किया जाएगा। उसी में मैं आपको बता दूंगी कि, अ, उसका हम एक्सुलरी इक्वेशंस कैसे लेते हैं। तो इसके लिए हम एक क्वेश्चन लिख रहे हैं। क्वेश्चन हमारा है what is the solution of the recurrence relation an is equal to a n minus 1 plus 2 a n minus 2 with a naught is equal to 2 and A one is equal to seven. अब इस क्वेश्चन को हमें सॉल्व करना है। हमें दिख रहा है कि इस क्वेश्चन में ये जो हमारा है होमोजीनियस का टाइप है, क्योंकि n जो है a के बेस में है तो n minus one भी a के बेस में है और n minus two भी a के बेस में है। सबसे पहले हमें ज़रूरत पड़ेगी इसमें हमें डिग्री निकालने की। जब हम डिग्री निकाल लेते हैं फिर इसका हम एक्सिलरी इक्वेशंस बनाते हैं। तो हम यहाँ पर सबसे पहले सबको एक साइड कर लेते हैं। तो a n minus a n minus one minus two a n minus two is equal to zero. यहाँ पे हम क्या देख रहे हैं, ये इसी टाइप का ये जो हमने लिखा है स्टैंडर्ड फॉर्म इसका a n is equal to k one a n minus one plus k two, तो इसी फॉर्म में दिया हुआ है। यहाँ पे ये आर जो होता है वही इसका डिग्री कहलाता है। तो जब इस इक्वेशन को हम इस इक्वेशन से स्टैंडर्ड इक्वेशन से कंपेयर करते हैं तो हम पाते हैं कि जो आर का वैल्यू होता है वो हमारा टू हो जाता है। तो यहाँ पे डिग्री जो हमारा हो गया वो हमारा टू हो गया। जब डिग्री हमारा टू आ गया तो इसको सॉल्व करने का ये तरीका होता है कि जब इसे हम सॉल्व करते हैं तो उस केस में हम क्या करते हैं, ए एन को लिखते हैं आर का पावर एन। हाँ, तो जो डिग्री आया वो हमारा टू आया, मीन्स जो एन का वैल्यू आया, डिग्री कह ले या फिर एन कह ले, मतलब एन का वैल्यू हमें टू आ गया। तो जब एन का वैल्यू हमारा टू आ गया तो इस केस में हम क्या करेंगे, अब हम क्या करेंगे, इस इक्वेशन को इसी फॉर्म में लिखेंगे तो ए एन, तो ए एन के जगह हम लिखेंगे आर का स्क्वायर, फिर minus a n minus one है, मतलब एक कम हो रहा है, मीन्स यहाँ पर आर हो जाएगा। यहाँ पे है minus two, a n minus two, ये तो हमारा वन हो गया, means this is equal to zero. अब ये जो हमारा इक्वेशन आया ना, इसी इक्वेशन को हम कहते हैं एक्सिलरी इक्वेशन, या फिर इसी का दूसरा नाम होता है कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन। और इस इक्वेशन को फिर हम सॉल्व करते हैं। सॉल्व करके यहाँ से हमें आर का वैल्यू मिल जाता है। तो r square minus two r plus r minus two is equal to zero, r minus two plus one common लिया, r minus two is equal to zero, तो r minus two into r minus r plus one is equal to zero.
तो मीन्स यहाँ से हम देख लें कि जो आर का वैल्यू आ रहा है वो हमारा एक तो टू आ रहा है और दूसरा माइनस वन आ रहा है। तो जो ये वैल्यू हमारा आर का वैल्यू आता है, इस वैल्यू को हम कहते हैं कैरेक्टरिस्टिक रूट। कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन को सॉल्व करने के बाद जो हमारा वैल्यू आता है ये हमारा कैरेक्टरिस्टिक रूट कहलाता है। और जब हमारा कैरेक्टरिस्टिक रूट निकलता है उसके बाद हम क्या करते हैं, इसका कम्प्लीमेंट्री फंक्शन। अभी मैंने आपको बताया कि जब हमारा होमोजेनियस इक्वेशन होता है तो जो हम उसका कम्प्लीमेंट्री फंक्शन निकालते हैं वही उसका Complete Solutions होता है। तो जो इसका फार्मूला होता है कम्प्लीमेंट्री फंक्शन का वो हमारा होता है ए इंटू जो हमारा ये वैल्यू आया, जैसे आर आपका टू आया और माइनस वन आया तो हमारा होता है आर वन का power n plus b into R two का पावर एन। और अगर हमें और रूट्स आता तो हम फिर लिखते plus c into R three का पावर एन, और हमारा अगर और रूट आता तो हम लिखते R four d into R four का पावर एन। तो वैसे करके इसका कम्प्लीमेंट्री फंक्शन का फॉर्मूला होता है। तो यहाँ से जो हमारा कम्प्लीमेंट्री फंक्शन मिलेगा वो हमारा मिलेगा, कम्प्लीमेंट्री फंक्शन को शॉर्ट में हम कहते हैं सी एफ। तो जो इसका सी एफ आएगा वो हमारा आएगा ए टू का power n plus b into minus one का पावर एन। और हमारा क्या होता है कि जब होमोजेनियस इक्वेशन होता है तो उस केस में जो कम्प्लीमेंट्री फंक्शन आता है वही उस इक्वेशन के लिए कंप्लीट इक्वेशन का काम करता है। मीन्स अगर हम बात करते हैं इस क्वेश्चन के लिए जो हमारा Complete Solutions आया वो हमारा आ गया a n is equal to a two का power n plus b into minus one का पावर एन। अब हमें कुछ बेस कंडीशन दिया हुआ है क्वेश्चन से, तो वो हम बे-, बेस कंडीशन एक हमारा है a naught is equal to two और दूसरा हमारा है a one is equal to seven. तो ए नोट, अब इसमें हमें क्या करना है, ऊपर जो हमारा ये दिया हुआ है इस इक्वेशन को हम मान लेते हैं, जो हमारा Complete Solution जिसको हमने लिखा है इस इक्वेशन को मान लेते हैं वन। और ये वन जो इक्वेशन है ये अभी हमारा जनरल सॉल्यूशंस है।
और जनरल सॉल्यूशन में जब हम बेस कंडीशन डाल देंगे उसके बाद जो हमारा सॉल्यूशंस आएगा उसको हम पर्टिकुलर सॉल्यूशंस कहेंगे। तब हम क्या करेंगे, जो बेस कंडीशन दिया हुआ है उस कंडीशन को इस पे अप्लाई करेंगे। मतलब ए नोट दिया हुआ है, मीन्स एन का वैल्यू जब हम जीरो लेंगे तो यहाँ पे हम लिखेंगे put n is equal to zero in equation one. तो ये हमारा हो जाएगा a naught is equal to a two का power zero plus b minus one का पावर ज़ीरो। अब किसी का पावर ज़ीरो का मतलब वन होता है और ए नोट हमारे क्वेश्चन से दिया हुआ है, ए नोट हमारा टू है, तो यहाँ पे हम डाल देंगे टू और यहाँ हमारा आ जाएगा ए प्लस बी और इस इक्वेशन को हम कह देंगे थ्री वन, सॉरी ये हमारा टू आ गया। अब हम फिर क्या करेंगे, दो बेस कंडीशन दिया हुआ है तो एक हमने अप्लाई कर दिया, अब हम दूसरा अप्लाई कर लेंगे। तो दूसरा फिर हम लिखेंगे put n is equal to one in equation one. तो ये हमारा इक्वेशन वन जो हमारा हो जाएगा वो हो जाएगा a one is equal to a two का power one plus b minus one का पावर वन। और ए वन हमारा, ए वन का वैल्यू क्वेश्चन में दिया हुआ है, ये हमारा सेवन है, तो यहाँ पे हम लिख लेंगे seven is equal to two a और माइनस बी। इसको कह देंगे इक्वेशन थर्ड। अब इक्वेशन सेकेंड और थर्ड को सॉल्व करेंगे तो यहाँ से हमारा ए और बी मिल जाएगा। तो यहाँ लिखेंगे from equation two and three. तो जब इस दोनों को सॉल्व करेंगे तो यहाँ से हमारा ए जो आ जाएगा वो आएगा थ्री एंड बी जो आएगा वो हमारा आ जाएगा माइनस वन। अब ये थ्री और माइनस वन इक्वेशन वन में डाल देंगे तो लिखेंगे substitute the value of a and b in equation one. अब हमारा a n is equal to हो जाएगा ए मतलब थ्री टू का पावर एन और माइनस माइनस वन का पावर एन, और ये जो हमारा आ गया यही हमारा Complete Solution आया। और इस टाइप का जो सॉल्यूशन होता है इसको हम पर्टिकुलर सॉल्यूशंस कहते हैं।
पार्टिकुलर सॉल्यूशन हमें तब मिलता है जब क्वेश्चन में हमें कोई बेस कंडीशन दिया हुआ होता है, और अगर हमें बेस कंडीशन नहीं दिया हुआ है तो जो हमारा सॉल्यूशंस आता है उस सॉल्यूशन को हम जनरल सॉल्यूशंस कहते हैं। तो Complete Solution जो यहाँ पे हमने लिखा है ये विदाउट बेस कंडीशन है, और यहाँ पे जो हमने लिखा है Complete Solution ये विद बेस कंडीशन है। तो जो हमारा आंसर आया फाइनल आंसर वो हमारा यही आया।